हेलो स्टूडेंट्स, मैं Aziz Bohra आप सभी का apna wala यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। इस वीडियो से और यूट्यूब से मेरी जो भी अर्निंग होगी या जो अर्निंग हो रही है उसका टेन परसेंट गरीब बच्चों को फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करने में किया जाएगा, तो सपोर्ट करते रहिए। तो आज हम eleventh class physics chapter number eight gravitation का टॉपिक पढ़ेंगे, Kepler's Law. इस टॉपिक को मैं बहुत ही अच्छे से बहुत ही ईजी वे में एक्सप्लेन करने वाला हूं, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलते रहे। तो क्या है आज का हमारा टॉपिक? आज का हमारा टॉपिक है Kepler's Law. तो केपलर ने प्लेनेटरी मोशन पर बेस्ड थ्री लॉज दिए हैं। वो थ्री लॉज में से जो हमारा फर्स्ट लॉ है, फर्स्ट की लॉ क्या है? Law of orbits. First law क्या है? Law of orbits. तो लॉ ऑफ ऑर्बिट्स क्या कहता है? लॉ ऑफ ऑर्बिट क्या कहता है? लॉ ऑफ ऑर्बिट में हमारा एक नया वर्ड आएगा इसमें, वह नया वर्ड है हमारा ellipse. नया वर्ड क्या है? ellipse. तो ellipse क्या होता है और ellipse को ड्रॉ कैसे करते हैं, सबसे पहले हम वो डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर एक नया वर्ड आएगा क्या? ellipse. तो ellipse क्या होता है और उसको ड्रॉ कैसे करते हैं वो डिस्कस करने के लिए हमारे पास एक छोटा सा अरेंजमेंट है। इस छोटे से अरेंजमेंट में मैंने क्या किया है, यहाँ पर मैंने एक थ्रेड लिया है। देखो यहाँ पर मैंने क्या लिया है, एक छोटा सा ये एक थ्रेड लिया है। इस थ्रेड को दो पिंस से दो पॉइंट्स पर फिक्स कर दिया है। ये एक छोटा सा थ्रेड है, इस थ्रेड को मैंने दो पिंस से दो पॉइंट्स पर फिक्स कर दिया है। अब इस पेन को मैं इस थ्रेड पर, थ्रेड को टाइट करके इस पेन को मैं क्या करूँगा, रोटेट। इस पेन को मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, रोटेट कर रहा हूँ। थ्रो को, थ्रेड को क्या कर दिया मैंने, टाइट कर दिया। थ्रेड को टाइट करके यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, पिन को रोटेट, थोड़ा सा टाइट करना है, ठीक है। टाइट करके हम क्या कर रहे हैं, इस थ्रेड को रोटेट कर रहे हैं। तो ये मैंने रोटेट किया, इस साइड भी रोटेट कर लेते हैं। तो इस साइड भी रोटेट किया मैंने, तो ये रोटेट किया। तो ये जो शेप बना, ये जो शेप बना, क्या किया, इस थ्रेड को टाइट करके मैंने इसको इस साइड भी रोटेट किया और इस साइड भी रोटेट किया। तो ये जो शेप बना है, ये शेप किसका शेप है, ये शेप है ellipse. इस शेप को ही हम क्या कहते हैं, ellipse. और ये जो दो फिक्स पॉइंट थे, इन फिक्स पॉइंट को कहते हैं फोसाई, फोसाई ऑफ ellipse. तो कितने फोसाई उसमें, दो फोसाई है और इसको हम नाम देंगे F one and F two. तो बिल्कुल इजी है, कैसे बनाना है, दो पॉइंट्स को फिक्स करके उस थ्रेड को हमें क्या करना है, पूरा रोटेट करना है, पेन को उसके टिप पर रोटेट करना है। तो ये जो हमारा शेप बनेगा, इस शेप को हमने क्या कहा है, ellipse का है। उस ellipse में दो पॉइंट रहेंगे, उन पॉइंट को क्या कहा है हमने, फोसाई एफ वन और इसको नाम दे देंगे एफ टू। तो ये जो शेप है ये क्या है, ellipse का शेप है। तो ये इस ellipse पर ही बेस्ड है हमारा लॉ ऑफ ऑर्बिट्स। तो लॉ ऑफ ऑर्बिट क्या कहता है कि एवरी प्लेनेट, कि जो प्लैनेट्स है वो सन के अराउंड एलिप्टिकल शेप पर मोशन करते हैं। उनका जो मोशन है वो सर्कुलर नहीं होता है कि ये सपोज करो यहाँ पर सन है तो सन के अराउंड सर्कुलर ऑर्बिट पर प्लैनेट्स मोशन करते हैं क्या, नहीं। उनका जो ऑर्बिट है, ऑर्बिट कैसा होता है, elliptical. Planets moves around the sun on elliptical orbit. कि ये जो ऑर्बिट है ये ऑर्बिट कैसा रहेगा, एलिप्टिकल रहेगा। और उस ऑर्बिट के एक फोसाई पर, उस ऑर्बिट के एक फोसाई पर ही हमारा क्या रहेगा, सन। कि ये सपोज करो यहाँ पर हमारा प्लेनेट है और प्लेनेट सन के अराउंड क्या कर रहा है, एलिप्टिकल ऑर्बिट पर मोशन कर रहा है। और उस एलिप्टिकल ऑर्बिट के जो फोसाई है उन दोनों फोसाई में से एक फोसाई पर ही हमारा क्या रहेगा, सन। तो this is first law of orbits. ठीक है, अब इन दोनों फोसाई को हमने क्या कर दिया, ज्वाइन कर दिया और इनको इस डायरेक्शन में भी एक्सटेंड कर दिया। इस लाइन को हमने नाम दे दिया पी ए। इस लाइन को हमने क्या नाम दे दिया, पी ए। तो इस पी ए लाइन को ही हम क्या कहते हैं, major axis of the ellipse. ये पी ए क्या है, major axis of the ellipse, और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं टू ए। इसकी जो डिस्टेंस है from P to A, P से लेकर ए तक की डिस्टेंस हमने कितनी कंसिडर कर ली, टू ए। तो this is major axis of the ellipse. P is called aphelion and A is called aphelion. P को हम क्या बोलते हैं, फेलियलोन, और ए को क्या बोलते हैं, एफिएलोन। ठीक है, बुक में भी वो वर्ड्स लिखे हैं, थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन करने में टफ है। तो ये फेली, फेलियलोन है और ये एफिएलोन है। अब इन दोनों पॉइंट्स को हमने ऐड कर दिया, ज्वाइन कर दिया। तो इन दोनों पॉइंट्स का जो सेंटर है, जो सेंटर पॉइंट है, वो सेंटर पॉइंट ही क्या रहेगा, इस हमारे ellipse का सेंटर। ये पॉइंट ओ है, ये पॉइंट ओ ही क्या है, इस स-, हमारा पी ए, पी ए का क्या है, सेंटर है। तो अगर ये पॉइंट ओ सेंटर है तो पी से ओ तक की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, ए। ओ से ए तक की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, स्मॉल ए। पी से ए तक की टोटल डिस्टेंस अगर ए थी तो पी से ओ तक की डिस्टेंस वन ए। ये अगर ये टू है तो ये वन ए और ये one A, one A plus one A कितना हो जाएगा, टू ए। तो वन ए को ही हम सिर्फ ए भी लिख सकते हैं, मल्टीप्लाई में वन लिखो ना लिखो एक ही बात है। तो पी से ओ तक की डिस्टेंस ए है, ओ से ए तक की डिस्टेंस भी कितनी है, ए। तो इसी को हम क्या लिख सकते हैं, P O is equal to O A. P O is called semi major axis, O A is called semi major axis. ये पूरा जो था ये क्या था, मेजर एक्सिस, तो ये उसका हाफ है, हाफ को ही हमने क्या कहा है, सेमी मेजर एक्सिस। अब इसी के परपेंडिकुलर अगर यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करें, इसको हम नाम दे देते हैं बी, इस पॉइंट को नाम दे देते हैं सी। तो ये जो बी सी है ये है माइनर एक्सिस। बी सी क्या है हमारा? माइनर एक्सिस, और इसको हमने कंसिडर कर लिया, इसकी लेंथ कितनी है? टू बी। ये मेजर एक्सिस था और ये है माइनर एक्सिस, तो ये जो है ये क्या हो जाएगा? सेमी माइनर एक्सिस। ये जो डिस्टेंस ये क्या हो जाएगी? सेमी माइनर एक्सिस। इतना क्लियर है। अब ये जो Kepler's Law ऑफ ऑर्बिट है ये क्या कहता है कि प्लैनेट्स एलिप्टिकल ऑर्बिट पर मोशन करेंगे around the sun, where sun is one of the foci, one of the foci of ellipse. Foci मतलब प्लूरल ऑफ फोकस। ये दो फोकस है, ये क्या है? फोकस। फोकस दो फोकस है, तो फोकस के प्लूरल को हमने क्या कहा है? फोसाई। अब ये कहता है कि जो शेप है वो कैसा रहेगा? एलिप्टिकल रहेगा। लेकिन इसके पहले जो निकोलस कोपरनिकस थे उन्होंने तो क्या कहा था कि प्लैनेट्स का जो शेप है वो कैसे पाथ पर मोशन करते हैं, कैसे पाथ पर मोशन करते हैं? सर्कुलर पाथ पर। तो ये सर्कुलर पाथ उसको इसने क्या झूठ बता दिया कि नहीं ये तो गलत है, सर्कुलर पाथ पर मोशन करते हैं क्या? नहीं, वो कैसे पाथ पर मोशन करते हैं? एलिप्टिकल पाथ पर। ये किसने कहा? केपलर ने कहा, और यही बात अभी तक मानी जा रही है। फिर उसके बाद इसका हम पढ़ेंगे second law. Second law, second law के क्या कहता है? Second law is law of area. Second law क्या है? Law of area, law of areas. तो लॉ ऑफ एरिया क्या कहता है? वही फिर से कि जो हमारा ये क्या है, ये हमारा ellipse है, उस ellipse के एक फोकस पे क्या है हमारा सन है, और उसके अराउंड प्लेनेट क्या कर रहा है? मोशन कर रहा है। तो ये हमने प्लेनेट को सन से ज्वाइन करने वाली एक लाइन ड्रॉ कर दी। ये है सन, ये है प्लेनेट। प्लेनेट को सन से ज्वाइन करने वाली हमने क्या की, एक लाइन ड्रॉ की। तो ये जो लाइन है सन, जब हमारा प्लेनेट यहाँ से मोशन करेगा तो ये लाइन क्या करेगी, यहाँ से सपोज करो यहाँ तक आ गया प्लेनेट, तो अब लाइन यहाँ पर आ गई। तो इस लाइन ने क्या किया, कुछ एरिया कवर किया। Line sweeps some area in some interval of time. कि पहले लाइन यहाँ पर थी, प्लेनेट जब यहाँ था तो ये लाइन इस डायरेक्शन में थी, प्लेनेट ने मोशन किया तो लाइन ने क्या किया, कुछ एरिया स्वीप किया। इस लाइन ने क्या किया, कुछ एरिया स्वीप किया। तो लॉ ऑफ एरियाज क्या कहता है कि line joining of planet and sun will sweep equal area in equal interval of time. कि हमेशा अगर फाइव सेक फाइव सेकंड में अगर प्लेनेट ने यहाँ पर कितना एरिया कवर किया, फाइव किलोमीटर एरिया कवर किया, तो उसके फाइव सेकंड बाद भी कितना एरिया कवर करेगी, फाइव किलोमीटर। उसके और फाइव सेकंड बाद भी कितना एरिया कवर करेगी, फाइव किलोमीटर। कि हर बार इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में प्लेनेट इक्वल एरिया क्या करेगा, स्वीप करेगा। The line joining of planet and sun sweeps equal area in equal interval of time. तो ये कंक्लूजन किस बेसिस पर निकाला, ये कंक्लूजन इस बेसिस पर निकाला कि जब प्लेनेट सन के पास होता है तो वो फास्ट चलता है, और जब वो सन से दूर होता है तो वो बहुत ही स्लो चलता है।
देखो अगर ये सन से दूर है प्लेनेट, सपोज करो यहाँ पर है, तो प्लेनेट यहाँ पर है तो वो स्लो चलेगा, स्लो चलेगा तो इस लाइन को मैंने ज्वाइन कर दिया, इस लाइन को ज्वाइन कर दिया मैंने सन से। तो अब देखो यहाँ पर इसने डिस्टेंस कम कवर की और यहाँ पर डिस्टेंस ज़्यादा कवर की। सपोज करो ये भी फाइव सेकंड लगे यहाँ से यहाँ तक जाने में और यहाँ से यहाँ तक जाने में भी कितने लगे, फाइव सेकंड। तो ये दोनों एरिया कैसे रहेंगे, इक्वल, क्योंकि हमने क्या कहा, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल एरिया स्वीप करेगा। तो यहाँ पर स्पीड ज़्यादा है, लेकिन फाइव सेकंड में यहाँ पर जितना एरिया कवर किया यहाँ पर भी फाइव सेकंड में उतना ही एरिया कवर करेगा, क्योंकि ये एरिया और ये एरिया क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। तो इसलिए जब सन से पास में रहेगा प्लेनेट, जब प्लेनेट सन के पास में रहेगा तो उसको फास्ट चलना पड़ेगा उतना ही एरिया कवर करने के लिए, और अब दूर है तो थोड़ा सा भी चलेगा तो ये डिस्टेंस ज़्यादा होने की वजह से एरिया स्लो भी चलने के बाद, स्लो चलने के बाद भी फाइव सेकंड में उतना एरिया कवर कर लेगा जितना यहाँ पर उसने फाइव सेकंड में कवर किया था। तो ये क्या है, लॉ ऑफ एरियाज। अब जो थर्ड लॉ है, थर्ड लॉ क्या कहता है, थर्ड लॉ कहता है law of period, law of periods. तो लॉ ऑफ पीरियड्स क्या कहता है, लॉ ऑफ पीरियड ये कहता है कि square of time interval of rotation या मोशन, कि ये जो प्लेनेट है ये सन के अराउंड क्या कर रहा है, सर्कुलर पाथ पर मोशन कर रहा है। तो सर्कुलर पाथ पर मोशन कर रहा है तो एक पाथ, एक रिवॉल्यूशन उसको कंप्लीट करने में टाइम कितना लग रहा है, हमने कंसिडर कर लिया टी टाइम लग रहा है। प्लेनेट को एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने में कितना टाइम लगा, टी। तो स्क्वायर ऑफ टाइम पीरियड, तो यो एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने में जो टाइम लगा उसी को हम क्या कहेंगे, टाइम पीरियड। एक रिवॉल्यूशन, एक पूरा चक्कर कंप्लीट करने में जो टाइम लगा उसी को हम क्या कहेंगे, टाइम पीरियड। तो जो स्क्वायर ऑफ टाइम पीरियड है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है cube of semi major axis. हमने कहा था कि ये, ये अगर सेंटर है तो ये जो डिस्टेंस है ये क्या रहेगी, ए, ये जो डिस्टेंस है ये क्या रहेगी, ए, ये क्या है हमारा ओ, ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट क्या है पी। तो ओ पी क्या है हमारा semi major axis, O A क्या है हमारा सेमी मेजर एक्सिस। तो square of time period is directly proportional to cube of semi major axis. और ए क्या था, ए था सेमी मेजर एक्सिस, टी क्या है टाइम पीरियड। तो जो टाइम पीरियड का स्क्वायर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, square cube of semi major axis of ellipse. उस ellipse का जो सेमी मेजर एक्सिस है उसके क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कौन, टाइम पीरियड का स्क्वायर। ठीक है, तो ये थ्री लॉज है। अब जो सेकंड लॉ है उस सेकंड लॉ को हम प्रूव करके बताएंगे।
सेकंड लॉ को हम क्या करेंगे, प्रूफ करके बताएंगे। तो प्रूफ करके बता देते हैं, बिल्कुल ही ईजी है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो प्रूफ करके बताने के लिए फिर से इस डायग्राम को हम रीड्रॉ करेंगे। तो डायग्राम फिर से क्या कहता है हमारा, वही कि सन तो कहाँ पर है, उसके सेंट फोकस पर है। सन कहाँ पर है, वन ऑफ द फोसाई। तो ये मैंने बनाया एलिप्टिकल ऑर्बिट। यहाँ पर है हमारा सन, सपोज करो यहाँ पर हमारा क्या है, प्लेनेट, और इस सन को प्लेनेट से ज्वाइन करने वाली मैंने एक लाइन ड्रॉ कर दी। ये जो पोजीशन वेक्टर है, सन को हमने कंसिडर कर लिया, सन कहाँ पर है, एट ओरिजिन। सन कहाँ पर है, एट ओरिजिन। तो ओरिजिन के रिस्पेक्ट में जो प्लेनेट है, प्लेनेट की पोजीशन वेक्टर हमने कंसिडर कर लिया क्या है, आर। डेल टी टाइम के बाद, डेल टी टाइम के बाद प्लेनेट यहाँ से इस पॉइंट पर आ गया, उसकी वेलोसिटी हमने कंसिडर कर ली कितनी है, प्लेनेट की v, velocity of planet is v, time कितना है, डेल टी। हमने कंसिडर किया कि ये जो डिस्टेंस कवर की ये बहुत ही छोटी है, ये जो डिस्टेंस कवर की बहुत टाइम इंटरवल हमने बहुत छोटा लिया, टाइम इंटरवल बहुत छोटा है तो ये डिस्टेंस कैसी रहेगी, बहुत छोटी। तो उस छोटे से डिस्टेंस के लिए हमने ये कंसिडर कर लिया कि वेलोसिटी कांस्टेंट है, बहुत ही बिल्कुल एक सेकंड सपोज करो तो एक सेकंड में तो क्या वेलो, वेलोसिटी चेंज होगी, नेग्लिजिबल चेंज है। तो हमने सपोज किया टाइम इंटरवल बहुत छोटा है तो वो जो वेलोसिटी है वो कांस्टेंट रहेगी। हमने कंसिडर कर लिया जो प्लेनेट है उसका मास कितना है, एम। सन प्लेनेट पर क्या लगाया, ग्रेविटेशनल फोर्स, और वो ग्रेविटेशनल फोर्स की जो डायरेक्शन है वो कहाँ रहेगी, टुवर्ड्स सेंटर। ग्रेविटेशनल फोर्स की डायरेक्शन कहाँ रहेगी, टुवर्ड्स सेंटर। तो ये सेंट्रीपिटल फोर्स है, सेंट्रल, सेंट्रल फोर्स है, सेंटर की तरफ फोर्स लगेगा, तो फोर्स की डायरेक्शन कहाँ है, टुवर्ड्स सेंटर। अब सन ने यहाँ से यहाँ तक गया, उसकी वेलोसिटी कितनी है, वी, और टाइम इंटरवल कितना है, टी। तो अगर मुझे डिस्टेंस निकालनी है या डिस्टेंस का है या डिस्प्लेसमेंट का है, बहुत छोटे टाइम के लिए डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट अप्रोक्सीमेट इक्वल रहेगा। अगर इस वैल्यू को मैं टाइम को बहुत छोटा कर दूं तो ये जो लाइन है ये अप्रोक्सीमेट स्ट्रेट लाइन आ जाएगी। टाइम को अगर बहुत छोटा करे तो ये जो स्वीप हो रहा है, अगर बहुत छोटे टाइम के लिए वो डिस्टेंस, ये लाइन अप्रोक्सीमेट स्ट्रेट लाइन आ जाएगी। स्ट्रेट लग, अगर लाइन आ गई तो डिस्टेंस अप्रोक्सीमेट डिस्प्लेसमेंट के इक्वल रहेगी। तो डिस्टेंस का है या डिस्प्लेसमेंट का है, डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस किसके इक्वल रहेगी, डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस का फॉर्मूला होता है वेलोसिटी इनटू टाइम। डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, वेलोसिटी इनटू टाइम। डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, वेलोसिटी इनटू टाइम। वेलोसिटी क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। वेलोसिटी क्या होता है, D S upon D T. D T इधर डिवाइड में उधर जाकर मल्टीप्लाई में हो जाएगा। तो डी एस डिस्प्लेसमेंट कितना आ गया हमारे पास, डिस्प्लेसमेंट या क्यों कहे डिस्टेंस कितना आ गया, वेलोसिटी इनटू टाइम। तो ये जो इसने डिस्प्लेसमेंट कवर किया वो कितना है, वी डी टी। ये जो डिस्प्लेसमेंट है ये कितना कवर किया उसने, वी डी टी। इस पॉइंट को हमने फिर से किससे ज्वाइन कर दिया, सन से। तो ये हमारा क्या बन गया, ट्रायंगल। ये एंगल कितना रहेगा, 90 डिग्री। ये एंगल कितना रहेगा, 90 डिग्री। तो ये हमारा एक ट्रायंगल बन गया। इस ट्रायंगल का एरिया, ये एंगल रहेगा 90 डिग्री। तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। तो ये क्या बना, राइट एंगल ट्रायंगल, कि ये है, ये और ये। तो ये एंगल है 90 डिग्री, ये उसका क्या है बेस, बेस कितना है वी डी टी, बेस कितना है वी डी टी, और ये उसकी जो परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर कितना है हाइट, या यूँ कहे उसकी जो हाइट है वो कितनी है आर। तो अगर मुझे ट्रायंगल का एरिया निकालना है, इस ट्रायंगल का क्या निकालना है एरिया, तो एरिया इज इक्वल टू क्या होता है, ये कौन सा ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल। तो राइट एंगल ट्रायंगल के एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, half into height into base, half into height. तो हाइट कितनी है आर, ये क्या है उसकी हाइट, और बेस, बेस कितना है वी डी टी, तो इंटू वी डी टी, ठीक है। लेकिन हमें पता है, क्या पता है कि जो मोमेंटम है, मोमेंटम पी किसके इक्वल होता है, एम वी के इक्वल। मोमेंटम पी किसके इक्वल होता है, एम वी के equal, mass into velocity. Mass इधर मल्टीप्लाई में, उधर जाकर डिवाइड में हो जाएगा, तो वी किसके इक्वल आ जाएगा, v is equal to P upon M. V किसके इक्वल आ जाएगा, पी अपॉन एम। तो इस वी की स्पेस पर हम क्या लिख सकते हैं, पी अपॉन एम लिख सकते हैं क्या, तो लिख देते हैं। तो del A is equal to क्या आ जाएगा, हाफ आर क्रॉस, वी की स्पेस पर लिखेंगे हम पी अपॉन एम, और D T as it is. D T कौन सा डी टी ये नहीं लेना है, टाइम इंटरवल हमने ये डी टी कंसिडर किया है, ठीक है, ये डी टी कंसिडर कर लो, ठीक है, ये D S del S consider कर लो, डेल एस, ठीक है। तो टाइम इंटरवल कितना है डेल एस, तो यहाँ हम लिख देते हैं del T, del time interval कितना है डेल टी, टाइम इंटरवल कितना है डेल टी। तो डेल टी इधर मल्टीप्लाई में, इधर आकर डिवाइड में हो जाएगा, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, del A upon del T is equal to R cross P, और अपॉन में क्या है टू एम, ये टू यहाँ पर डिवाइड में, एम डिवाइड में, और ऊपर क्या है R cross P. But we know that R cross P किसके इक्वल होता है, जल्दी से बताओ, चैप्टर नंबर सेवन में हमने पढ़ा है। आर क्रॉस पी किसके इक्वल होता है, एल के इक्वल। आर क्रॉस पी किसके इक्वल होता है, एल के equal, where L is angular momentum, where L is angular momentum. तो इस आर क्रॉस पी के स्पेस पर हम क्या लिख सकते हैं, एंगुलर मोमेंटम। तो del A upon del T is equal to कितना आ गया हमारे पास, L upon two M, where M is mass. तो मास तो प्लेनेट का कांस्टेंट है, ए क्या है, टू क्या है, टू तो कांस्टेंट है, एल, एल क्या है, एंगुलर मोमेंटम। तो देखो ये जो फोर्स है, फोर्स कहाँ है, टूवर्ड्स सेंटर, क्योंकि सेंट्रल फोर्स है, सन और अर्थ के बीच में जो फोर्स लगेगा वो सेंटर की तरफ लगेगा, इसीलिए तो अर्थ क्या कर रही है, एलिप्टिकल पाथ पर मोशन कर रही है। तो ये सेंटर की तरफ फोर्स लग रहा है, तो जो फोर्स है वो कहाँ से पास हो रहा है, फ्रॉम ओरिजिन। और अगर फोर्स ओरिजिन से पास होगा तो एंगुलर मोमेंटम क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। हमने पढ़ा है कि अगर फोर्स, फोर्स कहाँ से पास होता है, अगर सेंटर से पास हो रहा है फोर्स तो एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, कांस्टेंट। तो एल है कांस्टेंट, मास है कांस्टेंट, टू है कांस्टेंट, तो ये पूरी वैल्यू क्या हो गई, ये पूरी वैल्यू कांस्टेंट हो गई। अगर ये पूरी वैल्यू कांस्टेंट हो गई मतलब del A upon del T क्या आ गया हमारे पास, कांस्टेंट। तो ये हमने प्रूफ कर दिया। क्या प्रूफ कर दिया कि change in area with respect to time या rate of change of area क्या होता है, कांस्टेंट। मतलब जो अर्थ है वो सन के around equal interval of time में क्या करती है, इक्वल एरिया स्वीप करती है। हमेशा उसका चेंज इन एरिया क्या रहेगा, constant. Del A upon del T मतलब क्या आया, change in area with respect to time, वो क्या रहेगा, कांस्टेंट। मतलब हमेशा वो कांस्टेंट एरिया को क्या करेगा, स्वीप करेगा। जो भी प्लेनेट है वो हमेशा कांस्टेंट एरिया को हमेशा स्वीप करेगा। वेलोसिटी कम ज़्यादा हो सकती है लेकिन एरिया कभी कम ज़्यादा होगा क्या, नहीं होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। पसंद ना आई हो तो डिसलाइक कर दीजिएगा। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपको कोई डाउट हो तो डाउट कमेंट में आप हमसे पूछ सकते हैं, कोई सजेशन हो तो भी कमेंट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। बाय।